हेलो दोस्तों, जय माता की राधे राधे आप सभी को। तो आज का ब्लॉग मैं शाम से स्टार्ट कर रही हूँ और मैं जा रही हूँ अपने नए वाले घर पे। इस घर से उस घर तक जाने में मात्र तीन चार मिनट ही लगता है और आजकल हम लोग ज़्यादातर उसी घर पे रहते हैं। तो चलिए वहाँ पे क्या चल रहा है दिखाती हूँ।
अम्मा किधर आए? अम्मा दिन भर सब्ज़ी काटे के बहुत काटी है का? ये केला वेफर।
केला के वेफर लेके आओ तो।
अरे सब्ज़ी काटे में तो काम मिला बाबा।
सब्ज़ी नहीं।
अच्छा वो पोछा मारे में तो ये सब्ज़ी काट के पूरा गंदा कर।
पति चोखा सात बजे आठ बजे तो तैयारी करे तुम लोग बनी।
चलो टेरेस पे पूरी भाजी बनाए।
तो जब से अम्मा आई हैं वो भाजी ही साफ़ करती हैं, उनको कितना भी मना करो लेकिन वो तो भी साफ़ करेंगी। और यहाँ पे टेरेस पे सुन के बच्चे लोग बहुत खुश हो गए हैं कि अब टेरेस पे पूरी भाजी बनेगा, हम लोग उधर ही खाएँगे। पर बाद में कौन सामान लेके जाएगा सब कैंसिल हो गया और फिर हम लोग खाना तो वही बना रहे हैं लेकिन नीचे ही बन रहा है। तो ये लोग यहाँ पे दो भाजी बनाएँगे और एक कचौरी बनाएँगे, आलू की कचौरी बनेगी। ये आलू गोभी मटर की भाजी बनी हुई है एक, और एक आलू पालक बैगन की जो भाजी होती है सोवा वगैरह डाल के, जो यूपी से होंगे उनको पता होगा हरी भाजी बनती है, बहुत अच्छी भाजी होती है। तो ये दो भाजी बनी हुई है और इसमें आलू की आज कचौरी बनने वाली है। इस टाइम पे आलू का सीज़न है तो आलू की कचौरी बनाएँगे ना तो बहुत अच्छी कचौरी बनती है। और उसमें हरा लहसुन की पत्ती, हरा धनिया और हरा मिर्ची और जीरा ये सब डाल के, हींग वगैरह डाल के बनाती है, बहुत अच्छी समोसे जैसी कचौरी बनती है। बहुत अच्छा कचौरी थी। इधर बेगर बेगर तैयार हो गया है और इधर सब्जी तैयार हो गया है। दोनों यहाँ पे सारा कुछ भाजी तैयार हो गया है। अगर इसमें से आप सबको कोई भी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करें तो मैं ज़रूर दूँगी। और इधर मूंग दाल की पूरी बनने वाली है, उसकी भी तैयारी चल रही है। इसमें सब अजवाइन वगैरह डाल के बनता है। तो सारा कुछ तैयारी हो जाएगा तो फिर उसके बाद मैं भी यहाँ पे बेलने के लिए आ जाऊँगी कचौरी को। और तब तक चलिए मैं हॉल में चलती हूँ, थोड़ा सा दिखाती हूँ आप सबको, भगवान जी का दर्शन करा देती हूँ। जो भगवान जी वहाँ पे हैं वही आए हुए हैं, क्योंकि पहले छोटा मंदिर था और भगवान को कभी भी घर चेंज करो तो उनको चेंज नहीं करना चाहिए। जब उनकी ज़रूरत ना हो यानी कि ख़राब हो जाए तभी हटाना चाहिए। तो सारे भगवान वही आए हुए हैं। अभी मंदिर को सेट करना थोड़ा और बाकी है। और यहाँ पे सब बच्चे लोग को मैं पढ़ाती हूँ आजकल, क्योंकि बहुत ही पढ़ाई में इन लोग का मार्क्स कम आया है, इसके लिए थोड़ा सा मेरे को डरते हैं तो मैं इन लोग को बीच में देखने के लिए आ गई थी। और उसके बाद चलिए अभी मैं चलती हूँ पूरी बनाने के लिए। और यहाँ पे वो मेरा बड़ा छोटा वाला लड़का, सॉरी, वो आजकल यहीं पे सो जाता है, क्योंकि जब से अम्मा बाबूजी हैं तो कोई यहाँ सोता है, कोई ग्यारह बजे जाता है, कोई बारह बजे जाता है, यही चल रहा है। और ये यहीं पे सो जाता है और रात को मतलब आता है और कॉलेज से सीधा चला जाता है दुकान पे। तो वही इससे मैं थोड़ा सा बातें कर रही थी। उसके बाद मैं आ गई हूँ कचौरी बनाने के लिए। तो देखिए कचौरी को आप कभी भी बनाए ना तो इस तरह से भरें तो कचौरी फटती नहीं है या आलू की पराठा दोनों। और जब मैंने थोड़ा सा बना दी ना तो मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा आटा टाइट है। इसका आटा जितना लूज रहेगा उतनी अच्छी आपकी कचौरी होगी, एक भी नहीं फटेगी। तो दो तीन मैंने कचौरी बना दी, उसके बाद मुझे ऐसा एहसास हुआ कि थोड़ा सा और आटा ढीला होना चाहिए तो और अच्छी कचौरी होएगी। कचौरी को बनाने के लिए आप ना इस तरह से गोला बनाएँ, फिर भरे और उसके बाद ऐसे गोल गोल करके अंदर तक दबा देना तो बहुत अच्छे से ऐसे दब जाती है। और कभी भी इसको नीचे रख के ना ऐसे हाथ से ज़रूर घुमा के करें। इससे क्या है ना कि मतलब कचौड़ी एकदम चिपटी हो जाती है तो बेलेंगे तो फटती नहीं। और यहाँ पे मूंग दाल की जो कचौरी की रेसिपी तैयारी हो रही है वो भी बन रही है। तो बनाने के लिए मूंग दाल को पहले ना भिगा देते हैं, उसके बाद मिक्सर में पीस के और आटे में मिक्स करके उसमें अजवाइन डालते हैं, जीरा डालते हैं, नमक और लाल मिर्ची पाउडर और उसके बाद ये हींग डालते हैं, हल्दी पाउडर, ये सब डाल के अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा तेल डालते हैं। तो इस तरह से पूरी बनाती है, बहुत अच्छी ये भी पूरी बनती है। और मेरे को थोड़ा सा आटा जो ढीला करना था तो मैं आपको करके दिखाती हूँ कितना ढीला करेंगे तो आपका पराठा बिल्कुल नहीं फटेगा, चाहे पूड़ी बनाए चाहे पराठा। देखो इस तरह से खींचेंगे ना तो आपका आटा ऐसा होना चाहिए, तो बहुत अच्छी पराठा पूरी बनती है। और आप थोड़ा सा आटा का सहारा लेके सूखे आटे का बहुत आराम से इसको कचौरी को बेल सकते हैं, या फिर पराठा होएगा तो बहुत अच्छे पराठे बनती है इससे। तो मैं इसी तरह से बनाती हूँ। तो यहाँ पे भी तलना चालू हो गया है, तो देखिए मेरा एक भी कचौरी इसमें फूटा नहीं है। और मेरे यहाँ फैमिली काफ़ी बड़ा है तो ज़्यादा आइटम मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में चीज़ें बनती है। तो ये देखिए मेरी जो कढ़ाई पूड़ी बन रही है ना, ये छोटी पड़ रही थी कढ़ाई, तो अभी नया आया है लोखंड का, इसके लिए थोड़ा सा भी ज़्यादा वाइट नहीं हुआ है, इसको नया अभी ख़रीदे गए हैं क्योंकि सब इकट्ठे होके खाते हैं ना तो काफ़ी मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में बनता है खाना। तो जल्दी जल्दी यहाँ पे सबको खाना बना के लगा देंगे पहले ऊपर, फिर बच्चे लोग खाएंगे। उसके बाद मुझे उस घर पे जाना रहता है लड्डू गोपाल को सुलाने वगैरह के लिए, तो मैं अभी यहाँ पे खाने के लिए जा रही हूँ। ऊपर खाना खा लिए हैं तो मैं खा के क्योंकि निकलूँगी। वैसे भी बच्चे लोग अभी पिला देते हैं शाम को दूध और उनको सुला देते हैं, मैं कभी-कभी लेट करती हूँ तो। तो मैं यहाँ पे खाना खाने आ गई हूँ। तो अभी आजकल इन लोग का रोज़ इस घर से उस घर, उस घर से इस घर चल रहा है जब से यहाँ पे आए हुए हैं। और उस घर पे लोग ने एसी चालू करके आ गए थे, तो वही अभी मुझे मालूम पड़ा था इन लोग को डांट रही हूँ कौन चालू करके आया था, क्योंकि इसमें से पता नहीं चलता कौन चालू किया, सब लोग आना जाना वहीं पे चालू रखते हैं। तो यही सब चलता है अभी हमारे घर पे, क्योंकि अभी सब आजू बाजू में हो गए हैं। पहले तो थोड़ा सा दूर पे थे, रिक्शा पकड़ना पड़ता था, अब दो मिनट का रास्ता पड़ता है। तो देखिए मेरी ये कचौरी इस तरह से फुली फुली बन के तैयार हुई है। तो अगर आप भी इस तरह से ढीला करके आटा बनाएंगे ना, और इस टाइम सीज़न में बहुत अच्छी लगती है आलू की कचौरी, क्योंकि इस टाइम हरा धनिया और हरा लहसुन की पत्ती वगैरह मिलती है, तो वो सब डाल के बनती है तो बहुत अच्छी बनती है। मेरे यहाँ लहसुन कांदा खाया जाता है, मैं हर चीज़ में नहीं डालती हूँ, सुबह के खाना में नहीं डालती हूँ क्योंकि लड्डू गोपाल को भोग लगाया जाता है और शाम में डालती हूँ। तो अभी मेरा खा के हो गया है, तो चलिए मैं जा रही हूँ अपने घर पे। अभी काफ़ी लोग आने को बाकी हैं, जिसको आना रहेगा आएंगे, नहीं तो कुछ बच्चे वहीं पे सो जाते हैं। तो यही मेरा छोटा सा आज का ब्लॉग था, आप सबको कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना। अगर video पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करें। जय।